Hello everyone, this is Sudhir and welcome to our YouTube channel. Today we discuss next chapter. Chapter है हमारा एट और ये है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। जो हमारी जो इंडियन बुक थी उसका चैप्टर नंबर आठ हम डिस्कस कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। इससे पहले जो भी चैप्टर हैं वो मैं आपको डिस्कस है वो कर चुका हूँ आपके साथ। उनकी जो वीडियो है वो आपको अलग-अलग जो प्लेलिस्ट है उसके अंदर आपको देखने को मिलेगी। तो आज स्टार्टिंग है और ये इंट्रोडक्शन पार्ट है। इसके बाद हम जो भी टॉपिक होंगे इसके अंदर अभी हम जो डिस्कस करेंगे उन टॉपिक को हम सीक्वेंस में मैं आपको समझाने की कोशिश है वो करूँगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो notes यहाँ पे आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ वो N C E R T plus D R Khullar के होंगे दोनों बेटा, ठीक है ना। आपको कोई भी जो एक्स्ट्रा बुक है वो पढ़ने की आवश्यकता है वो नहीं पड़ेगी। इसी के अंदर आपको N C E R T plus D R Khullar के जो notes हैं वो प्रोवाइड किए जा रहे हैं। चलिए स्टार्टिंग करते हैं। पहला जो टॉपिक आता है वो आता है मैन्युफैक्चरिंग। पॉइंट है मैन्युफैक्चरिंग कि भाई मैन्युफैक्चरिंग होता क्या है, मैन्युफैक्चरिंग से आप क्या समझते हैं। तो ये क्या है, एक प्रोसेसिंग है। क्या है, ध्यान से सुनना बेटा, ये क्या है, एक प्रोसेसिंग है। और इस प्रोसेसिंग के अंदर क्या होता है कि जो प्राइमरी जो प्रोडक्ट होते हैं उनको क्या कर दिया जाता है, कन्वर्ट कर दिया जाता है। किसके अंदर, एक कॉस्टली प्रोडक्ट के अंदर उनको चेंज कर दिया जाता है। आपको ये बातें याद रखनी है कि इसके अंदर क्या होता है आपको कि जो प्राइमरी जो प्राइमरी जो प्रोडक्ट होते हैं उनकी जो प्रोसेसिंग है वो होती है और इनको कन्वर्ट कर दिया जाता है एक कॉस्टली प्रोडक्ट के अंदर। तो इसी को क्या बोला जाता है, मैन्युफैक्चरिंग। पहले जो मैन्युफैक्चरिंग का जो मतलब होता था वो होता था हाथ से बनाना। जो हाथ से जो चीज़ें बनती थी उन्हें उन्हीं को मैन्युफैक्चरिंग कहा जाता था। पर आज का जो टाइम है उसके अंदर इसका जो मीनिंग है वो चेंज हो गया है। हमारे देश में काफ़ी ज़्यादा नेचुरल रिसोर्स ऐसे हैं जिनको हम डायरेक्टली क्या नहीं कर सकते, यूटिलाइजेशन है वो नहीं कर सकते विदाउट प्रोसेसिंग एंड कन्वर्टिंग। बिना किसी प्रोसेस के, क्या बताया गया है बेटा, बिना किसी प्रोसेस के और बिना कन्वर्टिंग के हम उनका जो यूज़ है वो नहीं कर सकते, डायरेक्टली उनका यूज़ है वो नहीं कर सकते। जैसे एग्जांपल की बात करूँ मैं आपको यहाँ पे, क्लॉथ फ्रॉम कॉटन, जैसे कॉटन से आपको क्या मिलते हैं, क्लॉथ मिलते हैं। शुगर केन से क्या मिलता है, शुगर मिलता है। तो इनको हम डायरेक्टली यूज है वो नहीं कर सकते। इनको हम क्या करेंगे, प्रोसेसिंग और कन्वर्टिंग मेथड के द्वारा ही हम इनका जो यूज है वो कर सकते हैं बेटा। जैसे पेपर फ्रॉम वुड पल्प्स के द्वारा मिलता है, पेट्रोकेमिकल फ्रॉम मिनरल ऑयल।
यहाँ पे बताया गया है कि कुछ रिसोर्स या जो नेचुरल जो रिसोर्स होते हैं उनका हम डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते, उनका यूज़ आपको करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको प्रोसेसिंग और कन्वर्टिंग जो मेथड है उसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने आपके सामने बता रखे हैं बेटा, आप यहाँ से देख सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि किसी देश की जो इकोनॉमी है वो पूर्णतः डिपेंडेंट होती है। कोई भी जो देश है उसकी जो इकोनॉमी है वो डिपेंडेंट होती है मेनली इंडस्ट्री सेक्टर के ऊपर। देखो आज का जो टाइम है इसके अंदर मेनली जो इकोनॉमी है वो डिपेंडेंट दो ही सेक्टर पे रहती है, एक सेकेंडरी और एक टर्सरी सेक्टर पे। और जो इंडिया की जो इकोनॉमी है वो डिपेंडेंट है प्राइमरी एक्टिविटी पे। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि भाई अलग-अलग देशों की अलग-अलग कंडीशन है कि वो अलग-अलग सेक्टर के ऊपर डिपेंडेंट है बेटा। अब बात करेंगे कौन-कौन से जो टॉपिक हैं वो डिस्कस करेंगे। एक तो हम करेंगे types of industry. Types of industry में हम लेबर के आधार पे पढ़ेंगे, ओनरशिप के आधार पे पढ़ेंगे, बहुत सारे जैसे रॉ मटेरियल के आधार पे पढ़ेंगे। अलग-अलग मेथड है उनके ऊपर हम डिस्कस है वो करेंगे इंडस्ट्री को। लोकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज़, जो लोकेशन ऑफ जो इंडस्ट्रीज़ हैं कि कुछ जो फैक्टर होते हैं कि जो इंडस्ट्री को इफेक्ट करते हैं उनके बारे में भी डिस्कस है वो करेंगे बेटा। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मेजर इंडस्ट्रीज़, हम देश के अंदर अलग-अलग जो इंडस्ट्रियां हैं उनके बारे में डिस्कस है वो करेंगे, उनके वितरण के बारे में पढ़ेंगे और जो प्लांट होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। जैसे आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है, ये काफ़ी बड़ा टॉपिक होगा आपका। इसमें मैं आपको अलग-अलग जो प्लांट है वो कराऊंगा कि किस कंट्री ने उनको इस्टेब्लिश करने में हेल्प की है, ये सारी चीज़ें और कौन-कौन से मेन हैं वो सारी चीज़ें एक एक के बारे में आपको विद मैप कराने की कोशिश है वो करूँगा बेटा। कॉटन इंडस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे, शुगर इंडस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे और पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री है इसके बारे में डिस्कस है वो करेंगे। और एक इंडस्ट्री और पढ़ेंगे वो है knowledge based industry. Knowledge based industry के बारे में भी डिस्कस है वो करेंगे बेटा। चलिए एक दो टॉपिक और पढ़ेंगे हम। एक तो पढ़ेंगे एलपीजी क्या होता है और industrial development in India. India के अंदर जो इंडस्ट्रियल जो डेवलपमेंट है वो कैसे हुई, कहाँ से इसकी स्टार्टिंग है, ये सारी चीज़ें हैं वो भी इसी चैप्टर के अंदर डिस्कस है वो होंगे। और लास्ट टॉपिक होगा आपका industrial region of India. Industrial region of India ये भी एक चैप्टर है, आप सॉरी टॉपिक है ये आपका। इसमें हम आठ रीजन के बारे में डिस्कस करेंगे, आठ रीजन के बारे में डिस्कस है वो करेंगे। और लगभग ये जो चैप्टर है वो काफ़ी बड़ा है और मे बी दस दिन तक इसकी जो क्लासेस हैं वो आपको रेगुलर देखने को मिलेंगे। कोशिश करूँगा कि इसको पहले जल्दी ही फिनिश करा दूँ, पर मिनिमम दस दिन है वो लग जाएंगे बेटा, क्योंकि कुछ मैप का भी काम होगा, कुछ आपको अलग से जो Dr Khullar और जो Ncert है उसके notes बनाने में भी काफ़ी ज़्यादा जो टाइम है वो लग जाता है। तो आशा करता हूँ कि आपको इंट्रोडक्शन जो पार्ट है वो क्लियर हुआ होगा। फिर भी किसी को डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। और ये इसके notes थे, आप साथ के साथ इनको अपनी जो नोटबुक है उसके अंदर उतार सकते हो, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे ये एग्ज़ाम के अंदर। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए thank you and thank you very much बेटा।